दोस्तों, अब आखिरकार पाकिस्तान से रईसों ने भागना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान की खस्ता हालत के शिकार ना बन जाए, इसलिए वो अपना बोरिया बिस्तरा उठाकर पाकिस्तान से बाहर भाग रहे हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या कंगाल हो रहा है पाकिस्तान? ऐसे में क्या पाकिस्तान आगे जाकर ख़त्म हो जाएगा? क्योंकि आप ये जानकर हैरान हो जाएँगे कि 2022 में पाकिस्तान छोड़कर जाने वालों की संख्या आठ लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ उनतालीस है, जो कि 2021 के मुकाबले 200 प्रतिशत ज़्यादा है। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो पाकिस्तान में सिर्फ ऐसे ही लोग बच जाएँगे जो देश की जीडीपी में कुछ ज़्यादा योगदान नहीं कर पाएँगे। ऐसे में अब आपको इस खबर के बारे में विस्तार से बताते हैं कि क्या वाकई पाकिस्तान के रईस वहाँ से भाग रहे हैं और क्या कुछ हो रहा है पाकिस्तान में। दोस्तों, पाकिस्तान की हालत कितनी ख़राब है ये तो सभी को मालूम है। पाकिस्तान में इस वक्त महँगाई कई सौ गुना बढ़ चुकी है, वेतन में कटौती हो रही है और रोज़मर्रा का खर्चा भी बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान के सभी दोस्त उसकी फाइनेंशियल मदद कर चुके हैं, मगर फिर भी पाकिस्तान के हालात में जरा सा भी सुधार नहीं है। पाकिस्तान के ऊपर आईएमएफ का जितना खर्च है उससे तीन गुना ज़्यादा कर्ज उस पर चीन का है, इसलिए चीन पाकिस्तान का फ़ायदा उठा रहा है और पाकिस्तान सब कुछ जानकर भी कुछ नहीं कर सकता। और डॉलर के मुकाबले पाकिस्तान की करेंसी 25 प्रतिशत तक नीचे गिर चुकी है। और इसी हफ्ते पाकिस्तान में पायलट्स ने भी इस्तीफा देने की घोषणा की है, क्योंकि हाल ही में घोषणा की गई थी कि पायलट की सैलरी को बढ़ाया नहीं जाएगा और उसके बाद ये घोषणा की गई थी कि उनकी सैलरी में 35 प्रतिशत की कटौती भी की जाएगी। ऐसे में वहाँ के पायलट्स अब इस्तीफा देकर दूसरे देशों में जॉब तलाशने में लगे हुए हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के अन्य लोग भी देश छोड़कर जा रहे हैं। जैसा कि हमने आपको बताया, 2022 में काफ़ी संख्या में पाकिस्तान से लोग देश छोड़कर गए हैं और उनमें ज़्यादातर ऐसे लोग शामिल हैं जो काफ़ी अमीर हैं और वो बाहर के देशों का लाइफस्टाइल अफोर्ड कर सकते हैं, जिन्हें पाकिस्तान में अपने कारोबार ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल पाकिस्तानी सरकार ने कारोबारियों को मिलने वाली सब्सिडी को ख़त्म करने का फैसला लिया है। पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाने के लिए शहबाज शरीफ की सरकार ने टैक्स लगाकर और सब्सिडी ख़त्म करके 170 अरब रुपए जुटाने का ऐलान किया था और उसी के बाद से कारोबारियों को होने वाले घाटे का अंदाज़ा साफ-साफ नज़र आने लगा था। वैसे तो पाकिस्तान के राष्ट्रपति ने शहबाज शरीफ के इस फैसले को मंजूर नहीं किया था, लेकिन इसके बाद शहबाज शरीफ की सरकार ने नए-नए तरह के टैक्स लगाने शुरू कर दिए और टैक्स देने वालों से 10 प्रतिशत ज़्यादा टैक्स वसूला जा रहा है, जो देखा जाए तो बिल्कुल भी जायज़ नहीं है।
ऐसे में देखा जाए तो पाकिस्तान का सारा बोझ मानो पाकिस्तान के अमीर लोगों के कंधों पर आ गिरा है, जो टैक्स भर सकते हैं। इसलिए ये लोग पाकिस्तान को छोड़कर जाने में ही अपनी भलाई समझ रहे हैं और पाकिस्तान के अमीर लोगों के पीछे पीछे पाकिस्तान की विदेशी कंपनियों के जो प्लांट्स हैं वो भी बंद हो रहे हैं। और इस वक्त पाकिस्तान की महंगाई दर इकतीस प्रतिशत है, जो पिछले पाँच सालों में सबसे ज़्यादा है, जिसे देखते हुए बड़ी बड़ी कंपनियां अपने प्लांट बंद करने की घोषणा कर चुकी हैं। हाल ही में होंडा कार्स ने भी अपनी पाकिस्तानी कार ब्रांच बंद करने की घोषणा कर दी है, क्योंकि ऑटो पार्ट्स की निर्यात के रुकने की वजह से ऑटोमोबाइल कंपनियां वहां काफ़ी समय से ऑटोमोबाइल पार्ट्स की किल्लत झेलती हुई आ रही हैं और इस वजह से उनको ये फैसला लेना पड़ रहा है। ऐसे में इस वक्त पाकिस्तान की आर्थिक स्थिति काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और कहा जा रहा है कि आगे जाकर ये स्थिति और भी ज़्यादा बदतर होने वाली है। तो दोस्तों, इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।